बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Rana Hasham Mehdi Healthy Harvest Farm Jhang से। आज हम लोग आए हुए हैं Mehr Shahid साहब के पास। यहाँ पे G1 इन्होंने काश्त किया हुआ है। तो हमारे एक बहुत ही अच्छे फार्मर हैं और इनसे थोड़ी सी बातचीत करते हैं G1 के हवाले से और इनका सफ़र पूछते हैं कि G1 कैसा रहा। Mehr साहब बहुत शुक्रिया सर ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਨੂੰ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣਾ ਤਾਰੁਫ਼ ਕਰਾ ਦਿਓ ਤੇ ਆਪਣਾ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ ਸਰ, ਉਹ ਸਰ ਜ਼ਰਾ ਸਾਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰ ਦਿਓ ਸਰ।
सर मेरा नाम Shahid नसीम गरवा है। मैं वकालत के पेशे से मुंसलिक हूँ। तकरीबन दो दो हज़ार छः से सोलह साल हो गए हैं मुझे वकालत करते हुए।
माशाल्लाह।
जो हमारा बुज़ुर्गों का काम है वो ज़मींदारा है।
ठीक हो गया।
तो पिछले साल मुझे चंद दोस्तों ने बताया कि आप G1 garlic लगाएं।
ठीक हो गया।
तो उन्होंने मुझे कहा कि ये जो आपके बुज़ुर्ग ये काम करते हैं ये बड़ा पुरानी खेता खेती बाड़ी है, आप इसे छोड़ें और मॉडर्निज़म की तरफ आएँ। तो मैंने फिर सर्च किया यूट्यूब वगैरह से, तो मैंने देखा कि वाकई इस काम से लोगों ने बड़े पैसे कमा रहे हैं।
सही है।
तो मैं भी इसी लाइन पे आया। मैंने 500 Kg G1 garlic लिया।
ठीक है।
वो मैंने तकरीबन आठ लाख सत्तावन हज़ार का मैंने परचेज़ किया।
माशाल्लाह ज़बरदस्त।
उसके बाद मैंने ये उसे सेव रखा। तो इस साल मैंने लगवाया हुआ है और ये सात
अच्छा मुझे ये बताएं कि आपके पास कितना लगा हुआ है इस टाइम पे गार्लिक?
मेरे पास तकरीबन कोई सात कनाल टोटल लगा हुआ है।
अच्छा, सात एक कनाल लगा हुआ है।
जी।
सात कनाल आपके पास लगा हुआ है माशाल्लाह। अब मुझे ये थोड़ा सा बताएं।
ये मैंने चाइना गोल्डन भी लगा हुआ है एक एकड़।
अच्छा, गोल्डन फार्मी भी लगाया हुआ है एक एकड़, माशाल्लाह ज़बरदस्त। उसके अलावा रिवायती फसलें जो आपकी ये गंदम वगैरह हो गई और ये सारी प्याज भी आपने लगाया हुआ था, मैंने देखा बड़ा ज़बरदस्त रिज़ल्ट है उसका भी।
देखें जी, जी जी।
ठीक हो गया। अच्छा मुझे ये बताएं आ, सर कि आपने लेके आए थे इसको, आपने रखा सुखाया, इसको लगाया, तो आपने किस महीने में एक तो इसकी सोइंग की है, आ, किस डेट को आपने सोइंग की है?
मैंने पंद्रह अक्टूबर को इसे ना इसके तकरीबन मैंने लगाया पंद्रह और सत्रह के दरमियान।
लगा दिया था। ठीक है। और इसको ये बेड्स कितने इंच के हैं और पौधे से पौधे का फासला वगैरह?
ये मेरा तकरीबन चौदह इंच का बेड है, चौदह से सोलह इंच का है, और बाकी चार से पाँच इंच का तकरीबन ना और उसमें फासला है पौधे में।
ठीक है। ठीक है। फासला ठीक है। ठीक है, ज़बरदस्त हो गया, ये तो बहुत ज़बरदस्त हो गया सर। अच्छी प्लांट पॉपुलेशन है आपके जो आपने जो लगाया हुआ है।
जी।
अच्छा सर जी मुझे ये थोड़ा सा बताएं कि आपने अभी तक इसको कौन कौन सी खादें दी हैं, स्प्रे वगैरह क्या किए हैं, इसका थोड़ा सा हमें बताएं ताकि जो हमारे देखने वाले नए किसान।
सबसे पहले तो मैंने ज़मीन को बनाया, अच्छे इसमें हल शल लगवाए हैं, ठीक है।
ठीक है।
उसके बाद मैंने इसे तकरीबन महीना खाली रखा है लगाने से पहले।
ठीक है।
और उसके बाद मैंने इसे नीचे दो यानी कि जो डीएपी की खाद डाली है बोरी, दो बोरी।
हम्म।
और उसके बाद फिर लगा के मैंने इसके ना ऊपर जड़ी बूटियों का स्प्रे वगैरह करवाया लगाने के पानी लगाया, फ़ौरन जड़ी बूटी का स्प्रे कर दिया है।
सही है। ठीक है।
उसके बाद फिर मैंने नेट्रो भी डाली है एक बोरी। उसके बाद मैंने अपना गवारे की दो बोरियाँ डाली हैं।
ठीक है।
उसके बाद ये मुख्तलिफ़ पानी में चलाता रहा हूँ।
बिल्कुल ठीक।
जैसे ही वाटर आया फिर मैंने लगाता गया हूँ। और उसके बाद स्प्रे वगैरह भी किया एन पी के का और मुख्तलिफ़ स्प्रे ना।
बिल्कुल ठीक। बिल्कुल ठीक है।
तो उसके बाद ये अल्मोनियम सल्फेट भी दी है, तकरीबन दो बोरियाँ दे चुका हूँ आज तक।
बिल्कुल ठीक है।
और उसमें एम ए पी भी दी है और एन पी के के स्प्रे भी किए हैं।
सही है।
और बाकी
बाकी ये है कि आपकी फ़सल मैं देख रहा हूँ कि गोडियों पे है तो अभी तक मुझे ये बता दें कि गोडियाँ कितनी करवा चुके हैं और
मैं तकरीबन ना तीसरी गोडी करवा चुका हूँ।
ठीक है, तीन गोडियाँ इसकी मुकम्मल हो चुकी हैं।
जी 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 जी।
और अभी एक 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 गोडी तो लाजमी इसकी होनी होनी है और
वो मैं इंशाल्लाह पंद्रह पच्चीस मार्च के आगे पीछे करवाऊँ।
वो करवा देंगे।
जी।
अच्छा सर, मुझे ये बताएँ कि मुझे ये थोड़ा सा बताएँ कि आपको क्या लगता है, अभी आपका ये प्लान क्या है G1 के हवाले से आगे इसको क्या करना है?
मेरा ये है कि जो मैंने इन्वेस्टमेंट लगाई थी, जो जिस दोस्त ने ये काम पे मुझे ले आया है, उसने मुझे यही कहा था कि आपने सबसे पहले ना जो इन्वेस्टमेंट की है आप वो बेच के उतनी निकाल लें।
हम्म। वो आपने रिकवर
तो माशाल्लाह मैंने ये यक पच्चीस फरवरी को पाँच सौ के जी सेल आउट किया है और ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड के हिसाब से।
ज़बरदस्त, माशाल्लाह। क्या बात है, ज़बरदस्त।
और वो मैंने तेरह लाख का सेल आउट किया पाँच सौ के जी। जो मेरी इन्वेस्टमेंट थी या जितना मेरा खर्चा हुआ है उससे मैंने ज़्यादा निकाल।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि आठ साढ़े आठ लाख की आपकी इन्वेस्टमेंट थी और तेरह लाख का आपने सेल कर दिया है और
हाँ जी। मैंने हाँ बल्कि मैं अब इस टाइम भी profit में हूँ, जो अपना खर्चा मेरा जो होना है, जो महीने दो आगे भी होना है, ठीक है ना, वो भी तकरीबन आ चुका है और उससे सरप्लस में मैं हूँ।
ज़बरदस्त ज़बरदस्त। सही, वो भी आपके पास आ गया। माशाल्लाह ज़बरदस्त, ये तो बहुत अच्छी बात है सर। छब्बीस सौ एक बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छा रेट है जिस पे आपने सेल किया है और मेरा ख्याल है आप छब्बीस सौ से कम तो आपने सेल नहीं करेंगे, हैं?
तो इंशाल्लाह आप जो मैंने जो जो बाकी है वो मैं इंशाल्लाह सेल करूँगा भी नहीं, मैं इसे एक्सटेंड करूँगा।
मल्टीप्लाई करेंगे। सही सही।
देखिए ये हमारी रवायती फसलें हैं, ये गंदम है, ये हमारा गन्ना था, हमने गन्ना ख़त्म कर दिया।
हम्म। बिल्कुल ठीक है।
गन्ने की एवरेज पाँच से छः अपना साठ, अपना तकरीबन पाँच ये कोई चार पाँच सौ मन निकली है। तो हम सब दोस्तों ने जो मेरे कज़न ने भी लगाया हमने उसे न ख़त्म कर दिया है।
सही सही सही। ख़त्म कर
देखें रेट कोई नहीं है कि अब ये गवर्नमेंट ने गंदम का रेट कोई चार हज़ार तकरीबन निकाला है।
जी जी जी।
डी ए पी देख के कहाँ चली गई है।
हम्म।
इतनी खादें हैं, स्प्रे हैं, इतना महंगी चीज़ें हैं। एक एकड़ के पीछे मैक्सिमम दो लाख से ऊपर कोई किसान नहीं कमा सकता। और पूरे साल में।
पूरे साल के अंदर सर। दो लाख भी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा।
बहुत ज़्यादा है, वरना डेढ़ लाख से ऊपर कोई नहीं जाता।
नहीं नहीं।
ठीक है ना, ठेके बड़े ज़्यादा हैं, डीजल बड़ा महंगा है। तो मैं अपने दोस्तों के भी कहूँगा, ठीक है ना, ये बड़ी अच्छी फसल है। देखिए, अगर मैं, मैंने इस साल से पहले, ये पहले मैंने देसी लगाया था, जैसे चाइना गोल्डन, मैंने उस वक्त भी तीन कनालें लगाई थी।
हम्म।
तीन कनाल मैंने साढ़े चार लाख में बेची है।
ज़बरदस्त सर क्या बात।
मैंने कोई जेब से पैसे नहीं लगाए, इसी गार्लिक से पैसे कमाए हैं साढ़े चार लाख, उसमें चार लाख डाला है, साढ़े चार लाख और डाला है, नौ लाख पे मैं गया हूँ।
बिल्कुल सही।
मेरी जेब में टोटल चार लाख इन्वेस्टमेंट हुआ है।
बिल्कुल सही है।
और वो मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तेरह लाख पे चल गई, यानी कि मेरी जो इन्वेस्टमेंट है वो चार साढ़े चार लाख की है, वो मैं तेरह लाख पे ले गया हूँ।
बिल्कुल ठीक है।
मुझे ये बताएं कौन सी ऐसी फसल है जो आपको, अगर मेरी ये टोटल सात कनाल ही हैं, सात कनाल अभी मैंने थोड़ी सी बेची है, पाँच सौ के जी बेचा है, और जो मेरा अंदाज़ा है मेरा तीन हज़ार के जी अट्ठाईस सौ के जी इंशाल्लाह निकलेगा।
ज़बरदस्त। हम्म। इंशाल्लाह निकलेगा। ज़्यादा निकलेगा सर ज़्यादा निकलेगा ज़्यादा निकलेगा सर इंशाल्लाह।
सर जितना भी काम निकले अट्ठाईस सौ तीन हज़ार के जी से नीचे नहीं निकल सकता। अगर मैं पाँच सौ के जी तेरह लाख में बेच सक, बेच सकता हूँ।
बिल्कुल ऐसे
मैं भी दोस्तों और अपने जितने हमारे अहल इलाका हैं, मेरा ताल्लुक तहसील शोरकोट से है। जिस जगह पर आप खड़े हैं ये मौज़ा डुल है, हज़रत सुल्तान बाहू के बिल्कुल करीब तरीन है।
बिल्कुल।
हमारी जो यूनियन काउंसिल हज़रत सुल्तान बाहू आरफीन है।
बिल्कुल ठीक है।
तो हम तो ये कहते हैं कि ये लोग रवायती फसलें छोड़ के मॉडर्न फसलों की तरफ हैं अगर पैसा कमाना है।
बिल्कुल सही है।
हमारे यहाँ एक एकड़ का जो रेट है वो चालीस से पचास लाख है।
हम्म हम्म हम्म।
अगर आप चालीस से पचास लाख लगा के और कमाएं साल में दो लाख, तो ये हमारी समझ में नहीं आती है।
नहीं बिल्कुल नहीं आता।
बाकी हमारे जितने दोस्त पढ़े लिखे हैं वो इस साइड पे हैं, यानी कि ना जो मॉडर्न फसलें उन उनकी तरफ हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमा सकें।
कमा सके। अच्छा सर इसको थोड़ा सा वाइंड अप करते हैं इंटरव्यू को। अब मुझे ये बताएं आप ये G1 का फ्यूचर अब आपने ये तो बता दिया है कि ये सारा आप मल्टीप्लाई करेंगे ठीक है। अब ये बताएं कि आपको वैसे क्या लग रहा है कि G1 की फसल कितने साल आगे और जो है ना वो सीड की मद में कितने साल आगे और चलेगी और किसानों को कितने साल तक इससे जो है ना वो फ़ायदा होता रहेगा?
सर मेरे दोस्त हैं अली साहब हैं, वो जड़ा वाला उन्होंने तकरीबन ग्यारह एकड़ लगाए हुए हैं।
हम्म। ठीक है।
और हमारे तहसील में भी माशाअल्लाह एक मुजफ्फर मेहदी साहब हैं, गिल साहब, उन्होंने भी लगाया हुआ है, जो मैं दो तीन जगह विज़िट कर चुका हूँ।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
आपके अभी मैंने फार्म हाउस विज़िट किया है, माशाअल्लाह आपने बड़े ज़्यादा लगाया हुआ है, और राणा नईम साहब ने भी लगाया हुआ है, और इस्माइल साहब, हाँ इस्माइल साहब शोरकोट वालों ने भी लगाया, उनसे भी मैं राब्ते में हूँ।
हम्म। हम्म। राणा सलमान साहब ने इस्माइल साहब ने। हम्म हम्म।
वो अली साहब हैं, उनसे भी मैं राब्ते में, जड़ा वाला सैयद वालों भी उन्होंने लगाया हुआ ग्यारह एकड़।
मेरी कल उनसे बात हुई है, उसने कहा शायद भाई आपने जितना बेच लिया है ठीक है बेच लिया, इसे आगे आपने नहीं बेचना।
बिल्कुल ठीक है।
ये तकरीबन पंद्रह मार्च के बाद इसका रेट थर्टी फाइव हंड्रेड पे जा रहा है और ये इससे ऊपर बिकेगा।
बिल्कुल सही है।
और आप इसे मल्टीप्लाई, अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं, देखें आज जो रेट चल रहा है गार्लिक का सब बंदों को पता है, हमारे पाकिस्तान में ढाई तीन सौ से नीचे कभी आए ही नहीं।
नहीं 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 आता।
अगर ये लोग हमें सवाल करते हैं यार ये बीज है ये माफिया है, मैंने उनको समझाया है कि भाई अगर आप ढाई सौ तीन सौ रुपये के जी तो बिकते हैं ना हमेशा पाकिस्तान में, अगर अगर तीन सौ के जी भी बिके और इसकी एवरेज ज़्यादा है, ढाई सौ तीन सौ मन निकल रहा है, मैं कहता हूँ तीन सौ मन ना निकले भाई, दो सौ मन भी निकले, दो सौ मन को आप चालीस के साथ मल्टीप्लाई करें, उसके किलो बनाएं और फिर उसे आप ढाई सौ या दो सौ भी मल्टीप्लाई करें, आपका एक एकड़ पच्चीस लाख पे जाता है।
एग्जैक्टली यही बात है। ऐसा ही है सर, बिल्कुल ऐसा।
और ये बताएं कौन सी फसल है जो पच्चीस लाख पे जाती है?
सर यही बात हमारे जो जो हमारे किसान भाई हैं वो उनको थोड़ी सी ये बात समझाने में हमें मुश्किल होती है कि इसका विजन थोड़ा लॉन्ग टर्म रखें।
सर वो मेरे अली भाई कह रहे थे कि भाई आप ये दस साल से ऊपर का टाइम पीरियड, ये दस साल के बाद अगर ढाई सौ पे बिके ना, पच्चीस लाख से एकड़ नीचे आ ही नहीं सकता।
सर आप ये देख लेना कि अभी अभी रेट क्या चल रहा है सर, थूम का इतना ज़्यादा है, प्याज का आप रेट देख लें। अभी अगर चार पाँच साल भी हम इसको लगा लेते हैं और चार पाँच साल बाद मंडी में ये है आपको ढाई तीन सौ रुपये, तो महंगाई इतनी ज़्यादा अभी हो गई है कि अभी पाँच छः सौ रुपये रेट चल रहा है, तो मंडी में कहाँ पे सर पाँच छः सौ में बिकना है?
जी जी ये सर ये दो ढाई सौ उस वक्त था जब डॉलर एक सौ साठ पे था, आज डॉलर देखें कि दो सौ नब्बे पे पहुंच गया है।
जी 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 जी
उस हिसाब से ये अभी जो पिछला महीना गुजरा है आपका जो गार्लिक है वो सात सौ आठ सौ मंडी में बिक रहा था, जो प्याज था वो दो सौ तक गया, ढाई सौ दो सौ बीस तक मंडी में गया, ठीक है ना।
जी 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 ऐसा ही है जी है मंडी में,
तो मैं हमने तो दो सौ या ढाई सौ की ही एवरेज लगाई है, तो ये तो चार सौ पे बिकेगी, तो पचास लाख में कौन सा एकड़ जब मंडी में भी ये आ, आ जाए और बंदे खाने पे इसे इस्तेमाल करें।
बिल्कुल सही है।
ये मेरा बेटा जी अहमद रात है, इनके नाम पे ये फार्म हाउस है।
अच्छा माशाल्लाह, एम बिल्कुल ठीक है,
और ये मेरा बेटा मुझे कहता था बाबा हमने ये बेच के ना बड़ी गाड़ी लेनी है, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इसे सीटी लेके दे दी है।
ज़बरदस्त, क्या बात, अरे ज़बरदस्त, माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा मुझे ये बताओ कि ये जो लहसुन लगाया हुआ है बाबा ने, इसके बारे में तुम क्या कहते हो और ये लगाना चाहिए लोगों को कि नहीं लगाना चाहिए?
ये बताओ
लगाना चाहिए।
लगाना चाहिए, तो ये अच्छी फसल है। अच्छा चलो बता दो लोगों को कि ये ये फसल ज़रूर लगाएं।
बाबा हाथ नीचे करो,
फसल ज़रूर लगाए।
पैसे कमाएं।
पैसे कमाए।
चलो thank you so much Shahid साहब, आपके आपने हमें टाइम दिया इंटरव्यू के लिए।
Thank.
Shahid साहब का नंबर मैं नीचे डाल दूंगा। तो माशाल्लाह बड़े बड़ा ज़बरदस्त फार्म है और माशाल्लाह ये प्रॉफिट में भी आ चुके हैं। तो छोटे किसान हमारा G1 का कोई भी नहीं है, जिसने एक कनाल लगाया हुआ है वो भी बड़ा किसान है, जिसने एक एकड़ लगाया है वो भी बड़ा किसान है। हम इसी तरह जो है ना Healthy Harvest Farms के प्लेटफॉर्म से जो है ना वो हम इंटरव्यूज़ अपने कोशिश करूँगा मैं कि डिस्ट्रिक्ट Jhang में फार्मर्स को कंप्लीट कर लूँ, उसके बाद बाहर भी निकलूँ थोड़ा सा। अभी सब बिज़ी भी हैं, आगे हमारे कुछ सेमिनार्स और भी आ रहे हैं, वो भी हमने अटेंड करने हैं, तो इंशाल्लाह इस सिलसिले को जारी रखेंगे। Thank you so much Shahid साहब, thank you.
Thank you.